Single Phase पे भी जानेंगे Ampere से kVA कैसे निकालते हैं, और Three Phase में भी जानेंगे। दोनों पे थोड़ा अलग अलग तरीका है फाइंड करने का। तो चलिए हम देखते हैं सबसे पहले Single Phase को। तो Single Phase में हमने माना कि हमारे पास जो लोड है, जो भी चीज़ लगा हुआ है इक्विपमेंट, उसका जो टोटल Ampere आता है एक घंटे में जो हम यूटिलाइज कर रहे हैं, तो वो 10 Ampere हम यूज कर रहे हैं ईच आवर, यानी एक घंटे में यूज कर रहे हैं। तो हमें Ampere पता चल गया। और हमारा पावर फैक्टर जो होगा Single Phase में तो वो 90% होगा। 90% क्यों होगा? क्योंकि Single Phase में हम मोस्टली अदर इक्विपमेंट यूज करते हैं, जैसे कि बल्ब, टीवी, इस तरह का इक्विपमेंट यूज करते हैं जो कि पावर फैक्टर 90% से अच्छा होता है, यानी ज़्यादा होता है। और कुछ कुछ इक्विपमेंट होते हैं जो कि 90% से कम होते हैं, जैसे कि फैन, जैसे कि मोटर, जिसपे कॉलिंग किया होता है। तो एवरेज जो पावर फैक्टर आ जाता है वो 90%। Change करते हैं पॉइंट में तो आ जाता है 0.9। वोल्टेज जो होगा Single Phase में वो 230, 220 होती है या 240 होता है। तो हमने मारा एवरेज 230 वोल्ट आया Single Phase में। इसमें हमें फाइंड क्या करना है, तो हमें फाइंड करना है kVA, और इसका फार्मूला है ए इंटू वी डिवाइड में पी एफ यानी पावर फैक्टर इंटू थाउजेंड। ये फार्मूला है, इस फार्मूले को आप याद कर लेना। अगर आपको जब भी Ampere से kVA फाइंड करना हो तो आप इस फार्मूला के बिहाफ पे फाइंड कर सकते हो। तो इस फार्मूला पे हम पुट करते हैं, जो भी डेटा दिया हुआ है इसको सिंपली है इसमें पुट करना है, तीनों चीज दिया हुआ है, गिवन है। तो हमने Ampere फिल कर लिया, 10 Ampere वोल्टेज, 230 वोल्ट और पावर फैक्टर 0.9 और 1000 यानी 1000 जो दिया हुआ है उसे मैं यहाँ पुट कर लेंगे। सॉल्व करते हैं तो 2.56 kVA आता है। kVA का मतलब किलो वोल्टेज Ampere हुआ। ये VA को वाट नहीं बोल सकते, VA और वाट में फर्क है। तो इसका भी वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है कि VA को वाट में और वाट को VA में कैसे कन्वर्ट करें। 10 Ampere का अगर हमें लोड है तो कितने kVA का हमें इन्वर्टर लगेगा, 2.56 kVA का हमें इन्वर्टर लगेगा। तो हमें ये रिजल्ट मिल गया Single Phase वाले से। अब आते हैं Three Phase पे। Three Phase पे भी हम इसके तरह 10 Ampere मान लिया हमने कि Three Phase में भी हम 10 Ampere यूज कर रहे हैं, और इसमें पावर फैक्टर जो होगा वो 80% ही, क्योंकि इसमें पावर फैक्टर इससे कम की इसलिए है क्योंकि Three Phase में हम मोस्टली क्या करते हैं, मोटर का यूज करते हैं, और मोटर का पावर फैक्टर 80% से थोड़ा बिलो या 80% के आसपास होता है। तो हमने पावर फैक्टर इसका जो माना 80%, और इसका हम जब पॉइंट में Change करते हैं तो इसका आया था 0.8, और इसका जो Three Phase में वोल्टेज होगा वो 440 वोल्ट होगा। Single Phase में आता है 230 वोल्ट और Three Phase में 440 वोल्ट। तो Three Phase में 440 वोल्ट क्यों आता है, इस पे भी मैंने स्पेशली वीडियो बनाने का सोचा है कि Single Phase और Three Phase में क्या डिफरेंस है। कुछ दिन में आपको ये वीडियो भी मिलेगा, Single Phase और Three Phase में क्या क्या डिफरेंस है, हर एक डिफरेंस हम समझेंगे। कि एक फार्मूला में चाहिए होगा तो फार्मूला kVA का होगा, उस फार्मूला में Ampere into वोल्टेज इंटू रूट थ्री। यहाँ पे एक एक्स्ट्रा क्या आता है, रूट थ्री आया था जो कि यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, तो रूट थ्री है और डिवाइड में पावर फैक्टर इंटू क्या है, थाउजेंड। हमें इस फॉर्मूला को याद करना है और इस फॉर्मूले को भी याद करके रखना है। तो हम पुट करते हैं दस Ampere, वोल्टेज चार सौ चालीस, रूट थ्री का हम डायरेक्टली रूट थ्री पुट करेंगे और कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे, और पावर फैक्टर दिया हुआ है जीरो पॉइंट एट और यहाँ पे थाउजेंड तो दिया ही रहे। तो इसे हम लोग जो सॉल्व करते हैं ऊपर आ जाता है चार हज़ार चार सौ और नीचे आ जाता है सॉल्व करने के बाद वो आठ सौ। तो इसे हम लोग सॉल्व करते हैं तो फाइव पॉइंट फाइव के वी आता है। अगर आपका दस Ampere का लोड है Three Phase में, Single Phase नहीं Three Phase, फाइव पॉइंट फाइव के वी आएगा। आप देख पाओगे Single Phase में जो kVA आ रहा है दस Ampere पे ही वो टू पॉइंट फाइव सिक्स आ रहा है और दस Ampere पे आ रहा है फाइव पॉइंट फाइव। ये डिफरेंस इसलिए भी हो गया, हो पा रहा है क्योंकि वोल्टेज के वजह से। यहाँ पे वोल्टेज चार सौ चालीस है, यहाँ दो सौ बीस है, यहाँ पे पावर फैक्टर एट्टी परसेंट है, जीरो पॉइंट एट आता है, यहाँ पे नाइन्टी परसेंट है, जीरो पॉइंट नाइन आता है। तो आज के वीडियो में हमने देखा Ampere से kVA फाइंड करना, और वो भी Single Phase और Three Phase दोनों में। आपका जो भी लोड हो Single Phase या Three Phase में, आप इस, इस फॉर्मूला के बिहाफ पे उसे सॉल्व कर सकते हो। आपका Ampere जो भी है इस Ampere के जगह पे आप अपना Ampere पुट कर लेना, बाकी कुछ भी चेंजिंग करने का जरूरत नहीं है आपको, सिर्फ Ampere Change करना। Single Phase में वो जितना Ampere होगा उसका और Three Phase में जितना Ampere होगा उसका, तो आपको kVA पता चल जाएगा कि कितने kVA का आपको इन्वर्टर लगना होगा या फिर कितना लोड है वो आपको पता चल जाएगा। तो आज की वीडियो में हमने जाना Ampere से kVA निकालना। हमारे चैनल में अगर आप नहीं हो, चैनल को।